आज का टॉपिक बहुत इंटरेस्टिंग है और बहुत इंपॉर्टेंट भी। आज हम कवर करने वाले हैं मार्क्स। मार्क्स क्या होते हैं, जीरो डायमेंशनल मार्क क्या होता है, वन डायमेंशनल मार्क क्या होता है, टू डायमेंशनल मार्क क्या होता है, वगैरह वगैरह। और हम ये करेंगे मार्क शेल्फ क्या होते हैं, मार्क मार्क्स एनकोडिंग्स क्या होती हैं, लेवल ऑफ डिटेल एलओडी बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। तो आज हम कई चीज़ें एक साथ करेंगे और मैं अगेन कह रहा हूँ ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, तो इसलिए ये पूरा वीडियो या पूरा लेक्चर को बहुत अच्छे से समझना है, बहुत अच्छे से करना है। ये अगर आप ढंग से कर लेते हैं तो आप ये समझिए कि आप डेटा विजुअलाइजेशन या Tableau के लेवल वन से ग्रेजुएट होके लेवल टू पे आ गए, इतना इंपॉर्टेंट है। तो फिर शुरू करते हैं मार्क्स और लेवल ऑफ डिटेल। ठीक है, तो क्वेश्चंस पूछने, इस पूरे टॉपिक में दबा के क्वेश्चंस पूछने, जो भी कंफ्यूजन है मैं कोशिश करूंगा सारे कंफ्यूजन्स को मैं खुद ही प्रीएम्प्टिवली पहले से सोच के आपको आंसर दे सकूं, पर आप लोगों के भी क्वेश्चंस आएंगे तो और भी अच्छा रहेगा। ठीक है, तो शुरू करते हैं। अच्छा, थोड़ा डाइग्रेस करते हैं। आज क्वेश्चन से मुझे याद आया, आज मेरा एक प्लेसमेंट बैच, जो हमारा प्लेसमेंट बैच था इस महीने का प्लेसमेंट बैच, उसके साथ इंटरेक्शन हो रहा था। तो वहाँ पे एक लड़की का भी किसी बड़ी कंपनी में इंटरव्यू चल रहा था, तो उसे इंटरव्यू में क्वेश्चन पूछा गया। उससे पूछा गया कि भाई प्रोग्रामर्स को प्रोग्रामर कहा जाता है, डेवलपर्स को डेवलपर्स कहा जाता है, ऐसे कोडर्स को, ये डेटा प्रोफेशनल्स को डेटा साइंटिस्ट क्यों कहा जाता है? बहुत इंटरेस्टिंग क्वेश्चन था, इनफैक्ट फिलोसफिकल क्वेश्चन था। अच्छा, मैं एक बात और बताता हूँ कि अगर आपसे कभी आपका जॉब इंटरव्यू में अगर फिलोसफिकल क्वेश्चन पूछना शुरू हो जाए तो समझ लीजिए आपका इंटरव्यू बहुत अच्छा जा रहा है। इसका मतलब है कि somebody is very happy with your progress, आपके आंसर से बड़ा खुश है कोई, आपके जो बेसिक टेक्निकल आंसर हैं उनसे खुश है, अब वो आपसे फिलोसफिकल लेवल पे बात कर रहा है, मतलब he already have a respect for you, उसको ऑलरेडी रिस्पेक्ट है भाई इसको टेक्निकल सब आता है, तो फिलोसफी की बातें की जाए तो बहुत ही अच्छी बात है। अगर फिलोसफिकल क्वेश्चन पूछे जाए इंटरव्यू में तो सैलरी ज़्यादा मांगनी है। अगर आप सोच के गए थे दस लाख तो मांगो बारह लाख और मिलेगी आपको, क्योंकि अब आपसे सामने वाला फिलोसफिकल लेवल क्वेश्चन पूछ रहा है। एनीवेज, पहले इस क्वेश्चन आंसर देते हैं। डेटा साइंटिस्ट क्यों? बड़ा अच्छा, बड़ा प्यारा क्वेश्चन है, इनफैक्ट बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। देखिए, इसका बुकिश आंसर तो ये है कि नाइनटीन सिक्सटीज़ में जॉन टुके ने एक वर्ड बनाया था डेटा एनालिसिस, नया वर्ड है ये, बहुत पुरानी बात नहीं है। उसके बाद नाइनटीन एटीज़ में डीजे पाटिल और जेफ हैमेबेकर कुछ ऐसी इनके नाम थे। ये दो, इन दो लोगों ने एक ये डिस्कस किया कि एक नई फील्ड, हम एक नई फील्ड के बारे में बातें कर रहे थे, जिस फील्ड में इन्होंने कहा कि डोमेन नॉलेज भी चाहिए, बिजनेस नॉलेज भी चाहिए, डेटा एनालिसिस भी चाहिए, मैथ्स भी चाहिए, स्टैट्स भी चाहिए, और भी बहुत कुछ चीज़ चाहिए, और बहुत साइंटिफिक फील्ड है। तो उन लोगों ने इस फील्ड को नया नाम दिया Data Science, क्योंकि बड़ी साइंटिफिक फील्ड है और मल्टीपल फील्ड्स इसमें आगे मिल रही है। तो ये तो कुछ बुकिश आंसर है, पर चूँकि फिलोसफिकल क्वेश्चन है तो मैं इसका आंसर दूंगा थोड़ा सा डिफरेंट, और मैं हेल्प लूँगा हमारे ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी इंडिया के जो मॉडर्न हीरो हैं doctor A P J Abdul Kalam. उनकी एक किताब है, इनफैक्ट उनकी सारी किताब स्पेशल है, पर ये जो एक किताब मैं बता रहा हूँ ये मेरी फेवरेट बुक है, one of my favourite books है, मेरी बहुत सारी फेवरेट बुक्स हैं। तो किताब का नाम है इग्नाइटेड माइंड। इनफैक्ट इसका हिंदी वर्जन भी है तेजस्वी दिमाग, ठीक है। तो इस किताब में ये किस्सा बताते हैं। तो doctor A P J Abdul Kalam एक सेशन ले रहे थे बच्चों के साथ, बहुत सारे बच्चे थे। तो एक बच्चे ने doctor A P J Abdul Kalam साहब से ये सवाल किया, who is the first scientist, पहला साइंटिस्ट कौन था? मतलब आपसे कोई क्वेश्चन पूछता तो आप कहते हैं यार ये क्या पहला साइंटिस्ट कोई केवमैन था, मिडिवल पीरियड में था, कौन था, I don't know. पर चूँकि वो अब्दुल कलाम है तो उन्होंने इस क्वेश्चन को सोचा और फिर सोचने के बाद उन्होंने कहा साइंस क्या है? साइंस की जो फाउंडेशन है, very foundation of science is based on questioning, ठीक है। Even science is born and survives on question. Science जिंदा है या सर्वाइव कर रही है सिर्फ बिकॉज ऑफ क्वेश्चंस। किसी के दिमाग में आया कि ये जो पानी है एक टेम्परेचर के बाद बर्फ़ क्यों बनता है, या ये पानी एक टेम्परेचर से पहले स्टीम क्यों बनता है। Somebody was curious, somebody question and उसके बाद उसका आंसर ढूंढा। और सबसे ज़्यादा क्वेश्चन कौन पूछता है? सबसे ज़्यादा क्वेश्चन पूछते हैं बच्चे। आप किसी भी पेरेंट्स से पूछिए, सबसे ज़्यादा क्वेश्चन पूछते हैं बच्चे। तो उन्होंने जवाब दिया बिकॉज जो बच्चे हैं, children are the never ending source of questions, hence a child is the first scientist. बड़ा फिलोसफिकल आंसर है, बहुत अच्छा आंसर है, तो हम इस आंसर की हेल्प लेंगे। देखिए, ऐसा डेटा प्रोफेशनल, हमारा काम है डेटा से क्वेश्चनिंग करना, डेटा से पूछना कि भाई इस क्या इंसाइट्स हो सकती हैं, क्या हिडन पैटर्न्स हो सकते हैं, क्या हम ढूंढ सकते हैं। चाहे आप कोई विजुअलाइजेशन बनाएं, कोई डैशबोर्ड बनाएं, कोई मशीन लर्निंग मॉडल लगाएं, you are asking questions to your data. और चूंकि you are constantly asking questions to your data, you are nothing but a data scientist, right. तो इसलिए क्वेश्चन जरूर पूछिए। और डेटा माइंडसेट जिसको मैं बार बार बोलता हूँ कि इस कोर्स में आपको सिर्फ Tableau ही नहीं सीखना, सिर्फ कोर्स में आपको सिर्फ डेटा विजुअलाइजेशन ही नहीं सीखना, वो मेरा गोल नहीं है। मेरा गोल है ये दोनों सीखने के साथ साथ आप एक डेटा माइंडसेट भी बनाएं, राइट। तो ठीक है, टॉपिक पे आते हैं। अच्छा, सबको अच्छा लग रहा है? Good good, thank you, thank thank you so much. हाँ, तो क्वेश्चन शुरू करते हैं। What what is a mark? Mark क्या है?
बुकिश डेफिनेशन, हमेशा बुकिश डेफिनेशन स्टार्ट करेंगे, फिर जाएंगे प्रैक्टिकल डेफिनेशन है। बुकिश डेफिनेशन कहती है mark is a geometric object on the canvas. Canvas यानी आपका विजुअलाइजेशन। ज्योमेट्रिक ऑब्जेक्ट क्या है? नाइन टेन में हम जो पढ़ते हैं, सर्कल, रेक्टेंगल, ठीक है, क्यूब वगैरह, ये सब हैं ज्योमेट्रिक ऑब्जेक्ट्स, राइट। तो मार्क भी एक ज्योमेट्रिक ऑब्जेक्ट है, ठीक है। अच्छा, ये स्लाइड को पढ़ने से पहले मैं एक मेंटल मॉडल की बात करता हूँ। हम मार्क, जब भी मार्क वर्ड की मैं बात करता हूँ तो मैक्सिमम लोगों के दिमाग में आता है एक पॉइंट कि मार्क लगा हुआ है, कहीं पॉइंट लगा हुआ है, ठीक है, दीवार पे कोई मार्क लग बना दिया या कहीं कुछ, कुछ भी धब्बा या कुछ, वो उसे मार्क बोलते हैं। तो थोड़ा सा उस मेंटल मॉडल को ब्रेक करना है, ठीक है। मार्क क्या होते हैं कि मार्क आप ये समझिए, मार्क जीरो डायमेंशनल से लेके मल्टी डायमेंशनल हो सकते हैं। जीरो डायमेंशनल का मतलब है सिंगल पॉइंट, अगर एक पॉइंट लगा हुआ है तो वो सिंगल डायमेंशनल है, जीरो डायमेंशनल है, सिंगल डायमेंशनल भी जीरो डायमेंशनल है। अगर लाइन है तो वन डायमेंशनल है, अगर एक बार है या कोई एरिया बना है तो टू डायमेंशनल है, और क्यूब है तो थ्री डायमेंशनल है, ठीक है। अच्छे से कंफ्यूज हो गए सब, ठीक है। तो अब लेते हैं प्रैक्टिकल एग्जांपल। हो गया बुकिश बुकिश नॉलेज हो गई, अब आते हैं प्रैक्टिकल नॉलेज पे, ठीक है। जब एक सिंगल पॉइंट है तो वो जीरो डायमेंशन समझ में आ गया। अब आप कोई गेम खेल रहे हैं, ठीक है, गेम में जैसे कि आपके आजकल मोबाइल में गेम आते हैं, टू डी गेम्स आते हैं, जिसमें आपसे ऊपर जा सकते हो या लेफ्ट राइट जा सकते हो, ऊपर नीचे जा सकते हो, लेफ्ट राइट, ठीक है। वो एक तरीके से आपके टू डायमेंशनल हो गए, जैसे कि बार हो गया, एरिया हो गया, से ऊपर नीचे जा सकते हो, लेफ्ट राइट जा सकते हो, ठीक है। पबजी की बात करते हैं, पबजी में आप हर जगह थ्री डायमेंशनल जा सकते हो, आगे पीछे यहाँ वहाँ थ्री डी की तरह मूव कर सकते हो, ठीक है। इसलिए पबजी को चाहिए भी ज़्यादा अच्छे प्रोसेसर्स, क्योंकि वो थ्री डी डायमेंशनल मूव कर रहे हैं। टू डी में जो कई मोबाइल गेम्स होते हैं ना, जिसमें सिर्फ लेफ्ट राइट ऊपर नीचे कर सकते हैं या थोड़ा डायगनली जा सकते हैं, सिर्फ टू डी में आ सकते हैं, वो टू डायमेंशनल हो गए। वन डायमेंशनल मतलब एक लाइन खींची हुई है, आप लाइन से सिर्फ इस लाइन के साथ साथ चल सकते हो, सिंगल लाइन पे चल सकते हो, ऊपर इसी लाइन के डायगनली जाओगे वापस आओगे, आगे जाओगे पीछे आओगे, वो हो गया वन डायमेंशनल, सिर्फ एक ही डायमेंशन में आगे पीछे कर सकते हो, ठीक है, ऊपर नीचे नहीं कर सकते, ऊपर नीचे भी कर सकते हो तो आपका हो जाएगा two dimensional, right. Zero dimensional आप कहीं नहीं जा सकते गेम में, सिर्फ वहीं के वहीं खड़े रहोगे, ठीक है, वहीं खड़े रहोगे, वो हो गया आपका जीरो डायमेंशनल। समझ में आ गया? जीरो डायमेंशनल मार्क हो गया एक पॉइंट, वन डायमेंशनल हो गया एक लाइन, लाइन में सिर्फ आगे पीछे जा सकते हो, दैट्स इट, ऊपर नीचे कहीं नहीं, सिर्फ लाइन जहां लाइन खींच दी सिर्फ वहीं जा सकते हो। टू डायमेंशनल ऊपर नीचे लेफ्ट राइट, बार हो गया, एरिया चार्ट हो गया, और थ्री डायमेंशनल हो गया आपका क्यूब, ठीक है। ये क्लियर है ना सबको? ठीक है, थोड़ा और भी बनाएंगे भी और भी क्लियर होगा, अभी थोड़ा डेफिनेशन की बात की है। अच्छा, मार्क्स जो होते हैं, मार्क्स के, मार्क के अंदर एक मार्क शेल्फ होती है। ये आपने शेल्फ देखी होगी, Tableau में जाते हैं, इसके अंदर एक Tableau में जाते हैं, नई शीट खोलते हैं, ये देख रहे हैं मार्क शेल्फ, इसे मार्क शेल्फ बोलते हैं। और मार्क शेल्फ के अंदर ये जो पांच दिख रहे हैं, ये पांच कार्ड्स हैं, इन्हें मार्क कार्ड्स बोलते हैं। आप कोई भी डायमेंशन या मेजर इनके ऊपर जाकर प्लेस करते हो, ये सब होते मार्क शेल्फ के अंदर ही हैं, पर इनको कार्ड्स बोलते हैं इसके ऊपर, राइट।
ये छः या सात तरीके के होते हैं, मतलब इससे ज़्यादा भी हो सकते हैं। अभी देखिए यहाँ शेप दिख रहा है, यहाँ पे शेप नहीं दिख रहा है, राइट। तो कुछ मार्क कार्ड्स तभी अवेलेबल होते हैं अगर आप यहाँ ड्रॉप डाउन में कुछ स्पेशल चूज़ करते हैं। फॉर एग्जांपल मैं शेप चूज़ करता हूँ, शेप कार्ड भी दिखेगा। मैं यहाँ पे ऐसे अगर कुछ और चूज, पाई चूज़ करता हूँ तो देखिए एंगल भी दिखेगा, राइट। तो ये नॉर्मली पाँच ही अवेलेबल होते हैं, यहाँ सिक्स लिखा है, एक्चुअली सिक्स सेवन एट भी हो सकते हैं, ये और छः सात हो सकते हैं डिपेंडिंग ऑन आपने विजुअलाइजेशन टाइप क्या चूज़ कर रखी है, उससे आपके मार्क कार्ड चेंज होते रहते हैं। Colour, size, label, detail, tool tip और शेप और पाई वाई के जब पाई चार्ट करेंगे नेक्स्ट सेशन में तब हम अगला वो भी करेंगे, पर अभी ये छः पे फोकस करते हैं, colour, size, label, detail, tool tip and shape. थोड़ी थ्योरी करें फटाफट जिससे कि प्रैक्टिकल जाके करें Tableau में, ठीक है। अच्छा, हम्म, पहले level of detail quick theory में जाते हैं, फिर प्रैक्टिकल करेंगे। देखिए आपके हर चार्ट का, हर विजुअलाइजेशन का, जब भी आप कोई विजुअलाइजेशन बनाते हैं उसका एक लेवल ऑफ डिटेल होता है। हमने ग्रेनुलरिटी के ऊपर हल्का सा डिस्कशन किया था, हमने एग्जांपल लिया था, अगर कोई प्लेन में बैठा हुआ है उसका लेवल ऑफ डिटेल बहुत हाई है, बिल्कुल हाइट पे देख रहा है, पर ग्रेनुलरिटी उसकी बहुत कम है, उसे ऊपर से हर चीज़ ना एक पॉइंट पॉइंट दिख रही है उसको। हवाई जहाज में जब तीस हज़ार फीट की हाइट में वो ट्रैवल कर रहा है तो उसको दिख रहा है ये तो सिर्फ समुंदर है, सिर्फ धरती है और कुछ मकान वकान कुछ नहीं दिख रहा, कार वगैरह कुछ नहीं दिख रही। अब उसने एक पैराशूट लगाया और जंप किया प्लेन से, यानी Tableau के हिसाब से उसने एक डायमेंशन ऐड किया अपने विजुअलाइजेशन में, और वो उसने जंप किया बुर्ज खलीफा पे। जैसे ही वो आया उसका लेवल ऑफ डिटेल कम हो गया, अब उसको कुछ कुछ चीज़ें मकान मकान दिखने शुरू हो गए, राइट। यानी ग्रेनुलरिटी बढ़ गई और लेवल ऑफ डिटेल आपका हायर लेवल ऑफ डिटेल से लोअर लेवल ऑफ डिटेल पर आ गया। अब उसने पैराशूट बन के साथ पैराशूट टू भी लगाया, सीधा जंप किया कुतुब मीनार पे, ठीक है। कुतुब मीनार पे आ गया, उसका हायर से लोअर लेवल ऑफ डिटेल पे आ गया, ग्रेनुलरिटी और क्लियर। अब उसे कार वार भी दिख रही है अच्छे से, मकान तो दिख ही रहे, कार भी दिख रही है। बुर्ज खलीफा 800 मीटर पे है, कुतुब मीनार 75 मीटर्स पे है, ठीक है, तो और दिख रहा है। आप उसने तीसरा, तीसरा पैराशूट लगाया है, यानी कि एक और डायमेंशन ऐड की अपने विजुअलाइजेशन पे, और सीधा आपने ज़मीन पे या टेबल के ऊपर जंप किया, टेबल ऐसे एक मीटर की हाइट पे। अब वहाँ पे जंप करके उसको नीचे के छोटे छोटे पत्थर भी दिख रहे हैं, तो आपकी ग्रेनुलरिटी बहुत अच्छे से दिख रही है, बहुत ज़्यादा हो चुकी है, पर लेवल ऑफ डिटेल आपका कम हो चुका है, राइट। सबको समझ में आ रहा है क्लियरली? तो हाईएस्ट लेवल ऑफ डिटेल, यानी कि जब हाई जहाज में हो तो आपका एंटायर डेटा सेट, पूरा डेटा सेट ही आपका लेवल ऑफ डिटेल है। आप जैसे डायमेंशन ऐड करोगे आपकी ग्रेनुलरिटी इंक्रीज करेगी और लेवल ऑफ डिटेल डिक्रीज करेगा। क्लियर? हवाई जहाज, जमीन, पैराशूट, डायमेंशन, डायमेंशन ऐड करोगे, नीचे आओगे, ग्रेनुलरिटी बढ़ेगी और लेवल ऑफ डिटेल कम होगा।
ठीक है? कोई भी कॉम्प्लिकेटेड सब्जेक्ट को समझने का और याद करने का अच्छा तरीका एक मेंटल मॉडल बना लिया जाए। जैसे हमने यहाँ पे ग्रैनुलरिटी को लेकर एक मेंटल मॉडल बनाया है कि हमने हवाई जहाज़ से जंप किया और नीचे ग्राउंड तक आए, ठीक है? हर पैराशूट लगाया, पैराशूट यानी डायमेंशन ऐड की। अब ये कंसेप्ट समझना आपके लिए बहुत आसान है। इवन आपको कोई भी कॉम्प्लिकेटेड सब्जेक्ट समझना हो तो ये मेंटल मॉडल ज़रूर बनाइए। वापस आते हैं Tableau पे, ठीक है? फिलोसफिकल बातें बहुत हो चुकी, अब कुछ काम करते हैं। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं इसके अंदर, हम पहले मार्क्स को समझते हैं। हम उसके लिए क्या करेंगे, हम सेल्स को कॉलम शेल्फ में लेके आएँगे, ठीक है, और उसके बाद हम लोग प्रॉफिट को रो शेल्फ में लेके आएँगे, ठीक है। अब यहाँ देखेंगे, यहाँ पे एक सिंगल पॉइंट है, ये क्या है, सिंगल पॉइंट है आपका। एक सेकंड मैं इसको ऐड करूँ, पेन का है हमारा, ये पेन, तो ये एक सिंगल पॉइंट है, ठीक है, पॉइंट है, मार्क है, ठीक है। इसको ऑटोमेटिक करते हैं, ठीक है, एक सिंपल सा सर्कल बन के आ गया, माउस रखते हैं, प्रॉफिट है, सेल्स है। अब मेरा क्वेश्चन है यहाँ पे लेवल ऑफ डिटेल क्या है, बताइए। यहाँ पे आ जाता हूँ मैं, ठीक है, सिंगल पॉइंट है, सम ऑफ सेल्स है, माउस यहाँ माउस ओवर करते हैं, प्रॉफिट ट्वेंटी एट थाउजेंड है, सेल्स टू पॉइंट टू मिलियन है, और नीचे देखिएगा वन मार्क है, वन रुपये वन कॉलम है, सिंगल मार्क है। सिंगल मार्क का मतलब है ग्रेनुलरिटी सबसे हाईएस्ट है, सॉरी ग्रेनुलरिटी सबसे लोएस्ट है, सबसे लोएस्ट सिंगल मार्क है, ठीक है। तो अब बताइए लेवल ऑफ डिटेल क्या है। ये है लेवल ऑफ डिटेल यहाँ पे, द एंटायर डेटा सेट. क्यों है ये लेवल ऑफ डिटेल? वो इसीलिए, हाँ चलो आप बताओ पहले क्वेश्चन आंसर। हाँ क्यों है लेवल ऑफ डिटेल, ये हाईएस्ट क्यों है, एंटायर डेटा सेट क्यों है? क्योंकि यहाँ पे इसने सारे रिकॉर्ड्स को एग्रीगेट कर दिया है, समराइज कर दिया है, यानी कि इसने बताया अक्रॉस ऑल रिकॉर्ड्स ये आपकी सेल हुई है, अक्रॉस ऑल रिकॉर्ड्स को सम करके ये आपकी प्रॉफिट हुआ है। अच्छा एक और इंटरेस्टिंग एवरेज, यहाँ पे एवरेज है, यहाँ सम है। अगर आप लोगों ने पिछला लेक्चर किया होता तो हमने प्रॉफिट की जो एवरेज एग्रीगेशन ऑप्शन है, जो उसका प्रॉफिट का डिफ़ॉल्ट एग्रीगेशन ऑप्शन है, उसे एवरेज कर दिया था। अभी के लिए इसको सम ऑफ प्रॉफिट कर लेते हैं, मेजर में जाते हैं, ठीक है, एवरेज को हम सम कर लेते हैं। अगर अगर आपने देखा तो पिछला वीडियो देख लीजिए यूट्यूब में, ठीक है, एग्रीगेशन ऑप्शन वाला लेक्चर देख लीजिए, और जो इनके एलएमएस जो आप हमारे स्टूडेंट हैं, बैच के स्टूडेंट हैं, वो अपने एलएमएस में देख सकते हैं aggregation option, default aggregation option कैसे सेलेक्ट करते हैं। अब दोनों सम हो गए, sum of sale, sum of profit. इस केस में सारे रिकॉर्ड्स को ऐड कर दिया गया है, सारे रिकॉर्ड्स को ऐड कर दिया गया है, तो ये हाईएस्ट लेवल ऑफ डिटेल है, लोएस्ट ग्रेनुलरिटी है, और इसको बोलेंगे हाईएस्ट लेवल डिटेल, ये आपका एंटायर डेटा सेट को बोलेंगे। इसका लेवल ऑफ डिटेल है एंटायर डेटा सेट।
तो ये आप हवाई जहाज़ पे है थर्टी थाउज़ेंड फीट पे। अब हम इसमें क्या करेंगे, हमने ऑलरेडी किया था पर हम मार्क शेल्फ ग्राउंड करेंगे। तो मार्क शेल्फ क्या करते हैं, मार्क शेल्फ आपको एनकोडिंग देते हैं, मार्क एनकोडिंग्स बोला जाता है। ये मार्क्स के अंदर ये मार्क शेल्फ है। सबसे पहले तो इसको समझते हैं टाइप्स ऑफ मार्क्स। अगर मैं यहाँ पे बार पे क्लिक करता हूँ, ये देखिए बार बन के आ गई। वो जो सर्कल था वो सिंगल पॉइंट था, यहाँ पे अब आपको एक बार दिख रहा है। विजुअलाइजेशन टाइप चेंज कर दिया है, यानी जो मार्क्स हैं आपके तीन चार चीज़ें काम करते हैं। जो मार्क शेल्फ है, मार्क शेल्फ आपका विजुअलाइजेशन टाइप चेंज कर देता है, ठीक है। अगर मैं यहाँ पे लेबल पे क्लिक करता हूँ, लेबल पे क्लिक करके शो मार्क लेबल्स को चेक बॉक्स कर देता हूँ, ठीक है। ये देखिए शो मार्क लेबल्स, इसको मैं चेक बॉक्स कर देता हूँ कि मुझे मार्क जो मार्क है यानी जो पॉइंट है या बार है यहाँ पे उसको करना है, तो यहाँ पे मुझे इसके वो डेटा पॉइंट दिखाना शुरू कर देता है मार्क शेल्फ के ऊपर। मैं एक मेरा सर आ रहा है, हटाता हूँ। ये देखिए यहाँ पे आप लेबल लगा दिया इसने हर मार्क के ऊपर, यानी आपका यूज़र एक्सपीरियंस को अच्छा कर देता है, ठीक है। ये मार्क शेल्फ के अंदर होता है। इवन आप चाहो तो यहाँ पे टूल टिप जो है, यहाँ पे अगर टूल टिप पे मैं माउस रखता हूँ तो ये टूल टिप क्या बता रहा है, sum of profit is this, sales is this. मैं इस टूल टिप को ना अभी और इंटरेस्टिंग कर देता हूँ। उसके लिए मैं टूल टिप पे क्लिक क्लिक करता हूँ और मैं लेता हूँ टोटल, इसको हटाते हैं, इसको लिखते हैं total sales is and total profit is. अच्छा ये सम ऑफ प्रॉफिट को करते हैं नीचे, एक बार डिलीट करते हैं इनको, मैं आपको बताता हूँ वापस कैसे लाएंगे। टोटल सेल्स इज, यहाँ पे हमें सेल्स लेके आना है, यहाँ इंसर्ट करेंगे। इंसर्ट में देखिए आपका दो ही बता रहा है, सम ऑफ प्रॉफिट और सम ऑफ सेल्स। अगर यहाँ और मेजर्स होते या कोई और फील्ड्स होती तो वो फील्ड्स भी अवेलेबल होती, पर पूरे कैनवस में सिर्फ दो ही फील्ड है, तो यहाँ पे सिर्फ दो ही फील्ड दिखा रहा है। ओके ओके सॉरी आपको दिख नहीं रहा होगा। यहाँ पे सिर्फ हमें इंसर्ट पे क्लिक किया, यहाँ इंसर्ट पे क्लिक किया, ये खुल के आया है। यहाँ पे सिर्फ सम ऑफ प्रॉफिट और सम ऑफ सेल्स दिखा रहा है, क्योंकि यहाँ पे पूरे कैनवस में भी दो ही फील्ड्स हैं, दो ही मेजर्स लेके आए, ये अवेलेबल हैं। हम यहाँ पे करते हैं पहले में sum of sales, total sales is sum of sales, ठीक है। मैं थोड़ा साइड ही हट जाता हूँ यहाँ पे और नीचे क्लिक करते हैं, टोटल प्रॉफिट इज, इंसर्ट करते हैं, इंसर्ट पे जाके सम ऑफ प्रॉफिट करते हैं और इस टूल टॉप टूल टिप को ओके करते हैं। अब यहाँ पे माउस रखेंगे तो लिखेंगे total sales is this, total profit this. ये स्पेस आ गया, इसको स्पेस को ठीक करते हैं, यहाँ पे एक्स्ट्रा स्पेस आ रहा है, इसको इनफैक्ट बोल्ड करते हैं, बोल्ड कर सकते हैं, कलर दे सकते हैं, कलर ऐसे इसका कर देते हैं, इसका ब्लू कलर कर देते हैं इसका। सम ऑफ प्रॉफिट, क्योंकि प्रॉफिट है तो उसको अंडरलाइन भी कर देते हैं, बोल्ड कर देते हैं, अंडरलाइन कर देते हैं, ग्रीन कर देते हैं इसके ऊपर कलर, ओके करते हैं।
ये देखिए यहाँ पे ये ब्लू आ रहा है या बोल्ड आ रहा है, ग्रीन। इसको आपने यूज़र एक्सपीरियंस को और अच्छा कर दिया है, यानी कि मार्क शेल्फ आपका विजुअलाइजेशन चेंज कर सकता है, यूज़र एक्सपीरियंस अच्छा कर सकता है इसके ऊपर, और मार्क्स की एनकोडिंग कर सकता है। मार्क्स की एनकोडिंग बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक है। अभी के लिए सिर्फ पाँच मिनट के बाद करेंगे, पर थोड़ा सा पहले ना विजुअलाइजेशन टाइप समझ लेते हैं। हम लाइन कर देते हैं, लाइन में यहाँ पे कुछ भी नहीं है, सिंगल लाइन है, कुछ समझ में नहीं आ रहा। अभी के लिए एक डायमेंशन और लेके आते हैं, जैसे सेगमेंट लेके आते हैं, सेगमेंट डाल देते हैं हम, कलर पे डाल देते हैं, ठीक है। इसने लाइंस बना दी इसके ऊपर, कंज्यूमर, कॉर्पोरेट, ठीक है। लाइन चार्ट आ गया, या लाइन चार्ट को और अच्छे समझते हैं। प्रॉफिट हटाते हैं यहाँ से, सिंपल रखते हैं। सम ऑफ प्रॉफिट हट की जगह मैं यहाँ पे सेगमेंट लेके आता हूँ रो शेल्फ में, ठीक है, और इसको फिट एंटायर व्यू कर देता हूँ उसके ऊपर, ठीक है। मैंने यहाँ पे क्या किया, मैंने यहाँ पे एक कॉलम शेल्फ में मैंने डाल दिया सम ऑफ सेल्स, ठीक है, और रोज डाल दिया मैंने, रोज पे डाल दिया डायमेंशन। जनरली हम इसका उल्टा करते हैं, आप इसको स्वैप भी कर सकते हो, यहाँ से आपको स्वैप का आइकन देख रहे हो। स्वैप क्या करेगा, रो और शेल्फ को आपस में स्वैप कर देगा, स्वैप रोज एंड कॉलम। इसमें मैं क्लिक करता हूँ तो ये आपके नीचे हेडर्स आ गए, कंज्यूमर, कॉर्पोरेट और होम ऑफिस। एक बार पहले क्लीन करता हूँ, फिर देखते हैं इसको। अब देखिए, क्योंकि आपका रोज आपके कॉलम्स में सेगमेंट डाला हुआ है, तो कॉलम पे कंज्यूमर आपको हेडर्स हॉरिजॉन्टली एक्सेस दे दिए। अगर मैं इसको स्वैप करता हूँ इन दोनों की, अब कॉलम पे सम ऑफ सेल्स है, रोज पे सेगमेंट है, तो देखिए सेगमेंट की जो वैल्यूज हैं, जो हेडर्स हैं, कंज्यूमर, कॉर्पोरेट, होम ऑफिस यहाँ पे आ गए हैं। अच्छा, मैं देख रहा हूँ कुछ कुछ लोग कन्फ्यूजन हो रही है, तो हम शीट को क्लियर करेंगे। हम कुछ नहीं, सबसे पहले हम सेगमेंट लेके आएंगे, हमने रो शेल्फ पर डाल दिया, तीन हेडर्स मिल गए, consumer, corporate, home office, right. उसके बाद हम सेल्स को लेके आएंगे, एबीसी जो प्लेस होल्डर है उस पर डाल देंगे। यहाँ पे आपको मिल गया सम ऑफ सेल्स, ये सेल्स है, कॉर्पोरेट है, होम ऑफिस है, राइट। अगर हम यहाँ पे मार्क शेल्फ में डालने के बजाय अगर हम इसे कॉलम्स में डाल देते तो यहाँ पे आपको हॉरिजॉन्टल बार्स मिल गए, कंज्यूमर, कॉर्पोरेट, ऑफिस में हॉरिजॉन्टल बार मिल गए। इसको अगर हम स्वैप कर देते हैं, ऊपर से स्वैप कर देते हैं यहाँ से, तो आपको वर्टिकल बार्स दिख गए, ठीक है। सेगमेंट अब कॉलम्स पे, रोज पे आपका सम ऑफ सेल्स है, बिल्कुल ठीक है। यहाँ पे आप जाते हो, अब यहाँ पे बार, अब विजुअलाइजेशन टाइप हम चेंज करेंगे। हमने इसे बार किया, ठीक है, तो बार ऑलरेडी है, ऑटोमेटिक ही बार है। हमने बार की जगह अब लाइन किया, ये बन के आ गई, लाइन्स बन के आ गई, ठीक है। विजुअल मतलब विजुअलाइजेशन टाइप चेंज हो रहा है यहाँ पे, डेटा सेम है, विजुअलाइजेशन में डेटा सेम है, पर आपका जो मार्क टाइप है, पहले क्या था, बार था, अब हो गया लाइन। कितना इंटरेस्टिंग है। लाइन के बाद हम इसे करते हैं एरिया। देखिए मार्क टाइप चेंज हो रहा है। बहुत लोग कंफ्यूज होते हैं कि एरिया चार्ट अलग है, बार टाइप अलग है, लाइन चार्ट अलग है, सब कुछ एक है, क्योंकि सब आपके विजुअलाइजेशन टाइप है, और विजुअलाइजेशन टाइप किससे बनता है, मार्क्स पे बनता है, ठीक है। स्क्वायर करते हैं, तीन स्क्वायर्स बन के आ गए, ठीक है। इनका साइज बड़ा छोटा कर सकते हैं, ये छोटा कर दिया साइज इनका।
ठीक है, छोटा होगा। अब ये साइज देखिए, छोटे साइज हो गए इनके। स्क्वायर के बाद अगला क्या है, सर्कल। सर्कल बन के आ गया इसके ऊपर। सर्कल और छोटे करने, और छोटे कर देते सर्कल। देखिए डॉट लग गए, बहुत छोटे हो गए, दिख नहीं रहे। ठीक है, सर्कल के अगला क्या हो जाएगा, शेप। शेप बन के आ गया, देखिए शेप बन के आ गया ये। और शेप सेलेक्ट करते ही यहाँ पे शेप का एक कार्ड बन के आ गया। ये पहले नहीं था, अभी मैं शेप से वापस सर्कल में आता हूँ, देखिएगा अब ये कार्ड गायब हो गया। और जैसे ही मैं यहाँ पे विजुअलाइजेशन टाइप सेलेक्ट करता हूँ शेप, ये बन के आ गया। ठीक है, अभी और इंटरेस्टिंग दिखा, दिखाता हूँ आपको। मैं यहाँ पे करता हूँ इसके ऊपर टेक्स्ट, आ गया place holder, A B C A B C A B C. ठीक है, सब समझ में आ रहा है। यानी जो मार्क है, मार्क को अभी आप जीरो डायमेंशनल मार्क बना रहे हो, कभी टू डायमेंशनल मार्क बना रहे हो, कभी वन डायमेंशनल मार्क बना रहे हो। Three dimensional mark Tableau support नहीं करता, ये बहुत अच्छी बात है। एक्सेल में आप थ्री डी चार्ट बना सकते हो, पर कभी नहीं बनाना। सबसे अनप्रोफेशनल चार्ट जो होते हैं होते हैं थ्री डी चार्ट, हमेशा दूर रहना इनसे। ठीक है, क्लीन करते हैं इसके ऊपर। थ्री डी चार्ट इसलिए अनप्रोफेशनल होते हैं कि मतलब चार्ट का काम है कि आपको इंफॉर्मेशन क्विकली बताना। एक हम अभी पढ़ेंगे आगे जाके डेटा इंक रेशियो, कि मतलब आप, ये बहुत ही फेमस कंसेप्ट है डेटा इंक रेशियो कि मतलब आपको जो एनालाइज करने में, जो दिखाने में कितना आप इंक यूज़ कर रहे हो, यानी कितने आप आ, कितनी फैंसी चार्ट्स बना रहे हो, ग्राफ्स बना रहे हो, आप मिनिमम इंक यूज़ करके मैक्सिमम डेटा दिखाओ, उसे डेटा इंक रेशियो बोलते हैं। एक अच्छा चार्ट में हमेशा डेटा इंक रेशियो, हमेशा जो डेटा ज़्यादा होगा इंक कम होगी, और जितना ख़राब चार्ट होगा उसमें इंक बहुत ज़्यादा होगी, डेटा कम होगा उसके ऊपर। ठीक है, और थ्री डी चार्ट के अंदर हमेशा इंक ज़्यादा होती है, यानी फैंसी ग्राफ्स होते हैं, डेटा एनालाइज करना मुश्किल होता है। आगे बढ़ते हैं, टेक्स्ट के बाद बाकी सब चीज़ें हैं, मैप, पाई, गैंट चार्ट, डेंसिटी। तो ये बात सबको क्लियरली समझ में आ गई है कि ये जो मार्क है, मार्क ही ज़्यादा हो रहा है। अब देखिए इस बार को मैं छोटा मोटा और बड़ा कैसे कर सकता हूँ, विड्थ कैसे कर सकता हूँ, साइज़ में जाके इसकी विड्थ को मैं यहाँ से क्लिक करके इसकी विड्थ बढ़ा सकता हूँ। थोड़ी सी विड्थ बढ़ी है, और बढ़ा के दिखाता हूँ मैं आपको। देखिए विड्थ बढ़ी है बाय साइज़, राइट, यानी ये मार्क है, मार्क का आप साइज छोटा बड़ा कर रहे हो, मार्क का साइज छोटा बड़ा कर रहे हो, इसे कहते हैं मार्क्स एनकोडिंग्स। थोड़ा मैं और डिटेल में बताऊंगा, पर इस थोड़ा सा दिमाग में इस चीज़ को एब्जॉर्ब करो। मार्क को छोटा बड़ा कर रहे हो, मार्क का साइज छोटा बड़ा कर रहे हो, यानी कुछ डेटा उसमें एनकोड कर रहे हो। ये ये है बढ़िया टॉपिक, ये तो मतलब इस टॉपिक का भी सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक है, मार्क एनकोडिंग। दबा के करनी है हमें। एक अच्छा जो डेटा इंक रेशियो, अगर अच्छा डेटा इंक रेशियो बनाना है तो mark encoding is your best friend. ये मार्क एनकोडिंग को समझना है और इसको अपना सबसे अच्छा दोस्त बनाना है, खास दोस्त। ठीक है, तो देखिए, जब आप किसी मार्क के अंदर कलर, साइज या शेप ये सब डालते हो, उसे आप एनकोड करते हो। एनकोड क्या करते हो? एनकोडिंग क्या होती है? आपने एक सीक्रेट मैसेज भेजा, सीक्रेट मैसेज भेज के उसके अंदर कुछ मैसेज छुपा दिया, वो जो मैसेज छुपा दिया वो एनकोडिंग हो गई, ठीक है। सीक्रेट वर्ड, अभी सीक्रेट वर्ड ध्यान मत दीजिए, आपने यानी कि अपने मैसेज के अंदर एक मैसेज छुपा रखा है, जो समझने वाले हैं वो समझ जाएंगे। कहते हैं ना, समझने वाले इशारों की भाषा समझ जाते हैं, तो एनकोडिंग वो इशारा है, ठीक है। 90% लोग समझदार होते हैं, तो वो जो आपकी इशारों की भाषा है, जो एनकोडिंग की भाषा है, वो समझ जाएंगे। ये हम समझेंगे, हम इशारे डालेंगे अपने चार्ट्स के अंदर, वो इशारों की भाषा से वो समझ जाएंगे कि आप कहना क्या चाह रहे हो, ठीक है। <laughs> तो एनकोडिंग क्या है? इशारा है, आपका इशारा है, और समझदार को इशारा ही काफ़ी है। Encoding add context to a view. Context बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है। कंटेक्स्ट का मतलब क्या है? कोई एग्जांपल लेके समझते हैं कंटेक्स्ट का वर्ड। अरे हाँ, कंटेक्स्ट क्या है, कोई एग्जांपल लेके समझते हैं कंटेक्स्ट का मतलब क्या है। फॉर एग्जांपल मैं कहता हूँ आज इंडिया मैच जीत गई, आपका पहला सवाल क्या होगा? ठीक, किससे जीती? मतलब मैंने आपको बोला इंडिया मैच जीत गई, मैं कहूँ हो गई बात खत्म। आपको कहा यार ये तो आधी आधी बात है भाई, किसके अगेंस्ट मैच जीती? तो आपने कहा कि थोड़ा और बताओ, और कॉन्टेक्स्ट। तो मैं कहूँ इंडिया ऑस्ट्रेलिया से मैच जीती। आपको अच्छा अच्छा ठीक है, अच्छा कंटेक्स्ट। आपने कहा अच्छा ये बताओ, ये इंडिया जो मैच जीती है ये इंडियन ग्राउंड में जीती है या ऑस्ट्रेलिया ग्राउंड में जीती है? मतलब अपने, हम अपने देश में जीते हैं या उनके देश में जाके उनको हराया, ये बताओ। और कंटेक्स्ट दो। मैं कहूँ ये मैच इंडिया ऑस्ट्रेलिया से जीती है इंडिया के अंदर। आपको अच्छा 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 ये बताओ कि इंडिया वो पहले बैटिंग की थी बाद में बैटिंग की थी। तो ये जो वेरियस डायमेंशन आप मांग रहे हो ये कंटेक्स्ट बढ़ा रहे हो। मैंने तो ये बोला इंडिया मैच जीत गई है, आपने कहा नहीं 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 मुझे और बताओ, और कॉन्टेक्स्ट दो। मैंने कहा ठीक है ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ थी, यानी डायमेंशन दूसरा कंट्री क्या अपोनेंट कौन था, एक कॉलम ऐड कर दिया अपोनेंट ऑस्ट्रेलिया। फिर आपने कहा हो किस कंट्री में मैच होता है, इंडिया में ऑस्ट्रेलिया में, आपने एक और कॉलम ऐड करवाया, एक और डायमेंशन ऐड करवाई। तो आप जैसे जैसे डायमेंशन ऐड करवा रहे हो कंटेक्स्ट बढ़ता जा रहा है, यानी ग्रेनुलरिटी बढ़ती जा रही है और हायर ऑर्डर से आप लोअर लेवल व्यू पे आते जा रहे हो। तो आपका जो एनकोडिंग है, कई बार आप एनकोडिंग से ही वो कंटेक्स्ट ऐड कर देते हो, ठीक है, हम वो समझेंगे। अच्छा अभी के लिए थोड़ा थ्योरी पढ़ लेते हैं, थ्योरी फिर प्रैक्टिकली करेंगे। विजुअल क्यूज, इशारा है तो आप समझ में आ गए। Understanding, understand encoding as visual cues, जो मैंने आपको बताया था, जब भी एनकोडिंग की बात करो तो आप समझो एक विजुअल क्यू है, एक हिंट है, एक इशारा है। आपके चार्ट में एक आपने एक एक्स्ट्रा इशारा डाला है और समझदार को इशारा देख के समझ में आ गया कि कहना क्या चाह रहे हैं, ठीक है। और जब भी आप कॉम्प्लिकेटेड ग्राफ बनाओगे, कोई कॉम्प्लेक्स इंफॉर्मेशन देना चाहोगे, तो ये जो मार्क्स के अंदर मार्क एनकोडिंग है, ये आपको बहुत हेल्प करेंगे। बहुत ही प्रोफेशनली चार्ट लगेगा कि आपको एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन दे रहे हो यूजिंग एनकोडिंग्स, ठीक है।
एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, जब भी आप एनकोडिंग डालोगे तो आपका लेजेंड ऐड हो जाएगा आपके चार्ट में। कई बार एक समझदार के लिए इशारा काफ़ी है, पर सब लोग समझदार नहीं होते, तो उन्हें इशारों के साथ आपको लेजेंड्स भी देना पड़ता है। कुछ लोग तो इशारे देख के समझ जाएँगे, जो लोग नहीं समझ पाएँगे उनके लिए लेजेंड्स ऐड हो जाते हैं। यानी एनकोडिंग एक इशारा है, समझदार के लिए इशारा काफ़ी है, और जो ना समझे उसको लेजेंड का सहारा है। इशारा प्लस सहारा, अरे क्या बात है, क्या बात है। ठीक है, समझ में आ गया। एनकोडिंग्स आर नथिंग बट इशारा, विजुअल क्यू। समझदार को इशारा काफ़ी है और जो ना समझे उसे इशारे के साथ लेजेंड्स का सहारा काफ़ी है। ठीक है, अब करते हैं, क्लीन करते हैं, जाते हैं Tableau के ऊपर। ठीक है भाई, ये बन गया आपका बार चार्ट। अब मैं समझना चाहता हूँ ये कंज्यूमर कॉर्पोरेट होम ऑफिस के अलावा कि इसके अंदर ये कौन से सेगमेंट में हो रहा है, कंज्यूमर के कौन से सेगमेंट में सेल्स आ रही है। तो सेगमेंट को उठा कर मैं डालता हूँ कलर के ऊपर। ठीक है, एक्चुअली सेगमेंट ऑलरेडी था, मैं इनकी कैटेगरी लेके आता हूँ, पर कैटेगरी लेके आता हूँ, मैं डालता हूँ कलर के ऊपर। जैसे मैं कलर पे डाला तो यहाँ पे जो कलर्स आ गए, तो कलर्स देख के समझ में आ रहा है कि जो फर्नीचर है, ये जो फर्नीचर माउस ओवर टूल टिप रखता हूँ, फर्नीचर के अंदर और उसी कंज्यूमर कैटेगरी में तीन लाख की सेल है। ठीक है, ऑफिस सप्लाईज के कंज्यूमर के अंदर ये सेल है। ठीक है, और यहाँ पे टेक्नोलॉजी के अंदर कंज्यूमर के अंदर इतनी सेल है। ठीक है, और जो कि लेजेंड्स आ गए, यहाँ राइट साइड में देखिए लेजेंड्स आ गए, ये इशारा के साथ लेजेंड्स का सहारा है। जब भी आप एनकोडिंग डालेंगे तो आपने एनकोडिंग या कलर एनकोडिंग है, यानी कि आपने एक मार्क्स के साथ कलर डाल दिए, स्टैक बार चार्ट ही बोलेंगे इसके ऊपर। तो ये देख के काफ़ी क्लियरली समझ में आ रहा है कि जो पूरी सेल्स आई है इसके अंदर ये तीनों category, category one, category one हो गई आपकी फर्नीचर। इनफैक्ट मैं एक काम करता हूँ, कैटेगरी को सिलेक्ट करके इसको मैं डाल देता हूँ लेबल पर डाल देता हूँ, देख रहे हैं, और इसको कर देता हूँ स्टैंडर्ड के साथ एंटायर व्यू। अब देखिए फर्नीचर लेबल पे, ऑफिस सप्लाईज, टेक्नोलॉजी। अब देख के मुझे क्लियरली समझ में आ रहा है कि जो फर्नीचर की सेल्स इतनी है, ऑफिस सप्लाईज की टेक्नोलॉजी की, राइट। ये भी एक एनकोडिंग है, नॉन लेबल भी एक एनकोडिंग है। और लेबल में मैंने स्पेसिफिकली प्लेस किया, लेबल में मुझे कैटेगरी दिखाओ। कल को मैं बोल सकता हूँ लेबल के ऊपर मुझे टोटल सेल्स दिखाओ, लेबल पे सेल्स उठाकर डाल देता हूँ। तो देखिए लेबल पे आप फर्नीचर के साथ कितनी सेल हो रही है, ऑफिस सप्लाई कितनी सेल्स हो रही है, देख के समझ में आ रहा है। क्लियरली देख के समझ आ रहा है सबसे ज़्यादा सेल टेक्नोलॉजी में हो रही है और सबसे कम सेल हो रही है ऑफिस सप्लाईज में हो रही है। क्लीन करते हैं इसको। इधर देखिए, इधर देखिए फर्नीचर के इन तीनों के लगभग सेल बराबर है। यहाँ पे जो सेल है इनकी सेल कम है, ये एक लाख के आसपास है, यहाँ पे एक one lakh eighty three thousand के आसपास है। यहाँ पे नहीं दिखाई दे रहा क्योंकि यहाँ पे डेटा पूरा आ नहीं सकता है। अगर मैं यहाँ से कैटेगरी हटा देता हूँ, अब देखिए यहाँ पे क्योंकि अब टी पे यानी लेबल के ऊपर सिर्फ सम ऑफ सेल्स पड़ा हुआ है तो ये दिख रहा है इसके ऊपर।
ये भी एक एनकोडिंग है। तो ये एनकोडिंग कलर साइज लेबल सब एनकोडिंग से। लेट्स से साइज पे लेके आते हैं। आपकी बार हम प्रॉफिट डालेंगे, प्रॉफिट को उठा के मैं साइज पर डाल देता हूँ। ये देखिए, यानी वही स्टैक बार चार्ट है, अब आपको अलग दिख रहा है। अब इसके अंदर देख के समझ में आया सबसे कम प्रॉफिट है इस वाले के अंदर। लेबल को मैं लेबल में कैटेगरी फिर डालता हूँ, समझने के लिए आसान हो जाए। फर्नीचर के अंदर सबसे कम प्रॉफिट है, देख के समझ में आ रहा है, समझदार को इशारा काफी है, देख के समझ में आ गया फर्नीचर के अंदर प्रॉफिट कम है। यहाँ देख के यहाँ भी सबको दिख रहा है कि सबसे ज़्यादा प्रॉफिट है आपका टेक्नोलॉजी के अंदर। सारे टेक्नोलॉजी के जो बार्स हैं, जो स्टैक बार चार्ट के जो हिस्से हैं, वो सबसे बड़े बड़े हैं। ये काम करता है एनकोडिंग, विजुअल क्यूज देता है, सो इंपॉर्टेंट। हम जो बार बार शोमी टूल बार में देख रहे थे कि हर चीज़ मार्क शेल्फ पे डाला था, आप लोग डर रहे थे, ये एनकोडिंग्स कर रहा था। जितनी ज़्यादा आप एनकोडिंग्स अपने चार्ट में डालोगे उतनी अच्छी आप विजुअल क्यूज दे सकते हो। That is a power of encoding. ठीक है, सबको क्लियर हो रहा है? अच्छा, साइज कम ने कर लिया, लेबल समझ लिया, डिटेल और टूल, टूल टिप हम कर चुके हैं। डिटेल क्या होता है? डिटेल में क्या होता है, डिटेल के अंदर आप जब भी कोई डायमेंशन और मेजरमेंट डालते हैं तो आपका कंटेक्स्ट बढ़ जाता है, आपका लेवल ऑफ डिटेल आपका नीचे आ जाता है और आपका ग्रेनुलरिटी बढ़ जाती है, पर आपको चार्ट में नहीं दिखता, वो चार्ट के डिटेल्स में अवेलेबल होता है। फॉर एग्जांपल मैं लेट्स से यहाँ क्वांटिटी उठा के डिटेल में डालता हूँ तो देखिए चार्ट में कोई असर नहीं पड़ा है, पर ये अपने आप ही यहाँ पे एक ऐड हो गया, सम ऑफ क्वांटिटी यहाँ पे ऐड हो चुका है, तो यानी कि जो लेवल ऑफ डिटेल है वो ज़्यादा हो चुकी है इसके ऊपर। ठीक है, ये थोड़ा कंफ्यूजिंग है पर कोई बात नहीं, अभी के लिए डिटेल जब यूज़ करना होगा हम करेंगे यूज़, तब आपको समझ में आएगा। पर ये टाइप ऑफ एनकोडिंग है, जो एनकोडिंग अभी विजुअली नजर नहीं आ रही है, पर आपका कंटेक्स्ट, आपका लेवल ऑफ डिटेल का कंटेक्स्ट बढ़ा दिया है। ओके, तो समझ में आ गया, कलर, साइज, शेप, मार्क्स। अच्छा, एक मैंने बोला था जब भी आप कोई ये डालते हैं एनकोडिंग ऑलवेज एड लेजेंड, तो हमने इसमें दो तरह की एनकोडिंग डाली, एक साइज की डाली है, साइज का लेजेंड यहाँ पे आ गया बनके, एक हमने यहाँ पे कलर की एनकोडिंग डाली है, और ये हमने ग्रेनुलरिटी उसके अंदर, ग्रेनुलरिटी में नहीं शायद हमने डायमेंशन मेजर्स वाले लेक्चर में किया था कि अगर आप कलर को, आप डायमेंशन को डालते हैं कलर फील्ड पे तो आपका डिस्क्रीट वैल्यूज आते हैं, पर अगर आप कलर की जगह जैसे मैं यहाँ पे इन सबको हटाता हूँ, पहले सबको क्लीन करता हूँ, सब क्लीन करो मैं यहाँ पे, ठीक है। यहाँ पे मैं अगर प्रॉफिट को डालता हूँ कलर के ऊपर, जो कि एक मेजर है, देखिए तो प्रॉफिट ने मुझे क्या दिया है, प्रॉफिट ने मुझे, पहले एक बार थोड़ा सा इसको क्लीन करते हैं, प्रॉफिट ने मुझे यहाँ पे एक स्केल दे दिया, स्केल दे दिया, इस स्केल को लाइट ब्लू से डार्क ब्लू तक चला गया। और यहाँ पे कंज्यूमर वाला देखिए सबसे लेस प्रॉफिटेबल है, सबसे बड़ा है सेल्स में पर सबसे लेस प्रॉफिटेबल है, और जबकि टेक्नोलॉजी वाला देखिए, होम ऑफिस देखिए सबसे ज़्यादा प्रॉफिटेबल है।
कितना अच्छे समझ में आ रहा है, कितना अच्छे समझ में। जो डार्क है वो ज़्यादा प्रॉफिटेबल है, जो लेस है वो कम प्रॉफिटेबल है। और जो इनकी सेल्स इनकी ज़्यादा है, यानी कि आप एक कॉम्प्लेक्स इन्फॉर्मेशन जो एक आप देख रहे हो, आपने बाय यूजिंग मार्क्स आपने क्या किया है, यहाँ पे नीचे साइड आना है, यहाँ पे आपने क्या किया, आपने कॉम्प्लेक्स इन्फॉर्मेशन, आपने एक चार्ट में दो इन्फॉर्मेशन, कौन सी दो इन्फॉर्मेशन, कि सेल्स यहाँ पे ज़्यादा है, कंज्यूमर वाले में सेल्स बहुत ज़्यादा है, पर प्रॉफिट जो है, जो डार्क कलर है, डार्क कलर होने की वजह से, डार्क कलर होने की वजह से प्रॉफिट कंज्यूमर में, होम ऑफिस में ज़्यादा है। बहुत इंटरेस्टिंग है ये marks encoding, colour size shape ये सब आपके मार्क्स को एनकोड करते हैं। एनकोडिंग, जब भी आप एनकोडिंग डालोगे आप कंटेक्स्ट बढ़ा दोगे, कंटेक्स्ट का मतलब है लेवल ऑफ डिटेल कम कर दोगे, ग्रेनुलरिटी ज़्यादा कर दोगे और कंटेक्सचुअल कर दोगे। विजुअल क्यूज होते हैं, इशारे होते हैं encodings. Complicated information, complex information easily present कर सकते हो, और हमेशा एनकोडिंग एक आपका लेजेंड को विजुअलाइजेशन में डाल देती है। एक इसको अभी क्लीन करते हैं क्लियर शीट को। एक एग्जांपल में जाता हूँ, sales versus profit, sum of sales versus profit, ठीक है। सम ऑफ सेल्स यहाँ पे सिंगल मार्क बन के आ रहा है, क्लीन करते हैं इसको पहले तो, ठीक है। इसको थोड़ा छोटा करते हैं जिससे कि मैं इसको यहाँ ले जा सकूँ, आपको अच्छे से दिखे। यहाँ पे सिंगल मार्क चार्ट दिख रहा है, यहाँ पे सिंगल मार्क है, ठीक है। अब मैं यहाँ पे क्या करूँगा, इसके अंदर मैं एक डायमेंशन लेके आऊँगा और डायमेंशन लेके मैं डालूंगा, जैसे कैटेगरी डायमेंशन लेके डालूंगा कलर शेल्फ पे। एक की जगह तीन मार्क बन गए, वन टू थ्री। यहाँ पे आपका स्केल बन के भी, वो आपका लेजेंड बन के भी आ गया। तीन मार्क्स बन गए क्योंकि आपका कंटेक्स्ट बढ़ गया। वापस पढ़िए, encoding add context to the view, context बढ़ गया। Encoding always add legends to our view, ये लेजेंड भी आ गया इसके ऊपर, ठीक है। Colour size and shape marks all allow you to encode the marks, हमने मार्क्स को एनकोड कर दिए, यहाँ पे एक कैटेगरी डायमेंशन डाल के। अब हम दूसरी डायमेंशन डालेंगे इसके अंदर रीजन की, रीजन इस पर डालेंगे साइज पे, ठीक है। अब यहाँ यहाँ देखिए जो रीजन है, कुछ रीजन होते हैं सेंट्रल, ईस्ट, साउथ, वेस्ट, इनके साइजेस डिफरेंट हो गए और कैटेगरी के कलर्स दिख रहे हैं। जनरली जब भी आप साइज़ की बात करते हैं तो उसमें डायमेंशन की जगह मेजर लेना ज़्यादा अक्लमंदी है। तो अभी हम रीच, क्योंकि यहाँ पे एक साइज़ अगर बड़ा हो गया है, वेस्ट का साइज़ बड़ा है, सेंट्रल का साइज़ छोटा है, ये गलत इन्फॉर्मेशन दिखा रहा है। इसका मतलब है कि सेंट्रल में ज़्यादा सेल्स हो रही है, प्रॉफिट हो रहा है, या वेस्ट में ज़्यादा हो रही है, ये सही नहीं है। तो हम इस रीजन की जगह यहाँ क्वान्टिटी लेके आते हैं, साइज़ में क्वान्टिटी लेके आते हैं और इसका साइज़ थोड़ा सा बढ़ाते हैं क्योंकि क्लियरली समझ में नहीं आ रहा, और ये तो ज़्यादा बढ़ गया, ठीक है। हाँ, तो आप यहाँ देख के देख सकते हैं कि जो आपका ऑफिस सप्लाईज है उसकी क्वांटिटी ज़्यादा बिकती है और सबसे कम क्वांटिटी फर्नीचर में बिक रही है, टेक्नोलॉजी में भी क्वांटिटी कम बिक रही है, काइंड ऑफ समझ में आ रहा है इसके ऊपर। यहाँ साइज़ के अंदर मेजर बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अब लाते हैं लेबल के अंदर, लेबल के अंदर हम लेके आते हैं रीजन, रीजन लेके आते हैं लेबल के अंदर। रीजन के अंदर लेबल आते ही नंबर ऑफ देखिए, नंबर ऑफ मार्क्स कितने बढ़ गए। यहाँ क्लियरली देखेंगे आप, यहाँ पे अभी बारह मार्क्स आ चुके हैं, नंबर ऑफ मार्क्स बढ़ गए। मैं एक रीजन हटा के दिखाता हूँ आपको, तीन मार्क्स से रीजन लाते ही बारह मार्क्स हो गए। अगर मैं रीजन को डिटेल की जगह मैं डाल देता शेप पे, अब इंटरेस्टिंग देखिए, और साइज थोड़ा छोटा करते हैं आप। अब ये देखिए यहाँ पे एक और लेजेंड, एक नया लेजेंड ऐड हो गया। थोड़ा मैं राइट में आता हूँ, यहाँ पे एक और रीजन ऐड हो गया, central east south west. Central में सर्कल है, स्क्वायर ईस्ट में, प्लस साउथ में, वेस्ट है। ये एनकोडिंग से आप क्लियरली कर सकते हो। मैं अगर इस मार्क पे माउस रखता हूँ, आपको देख के समझ में आ गया कि कैटेगरी टेक्नोलॉजी है। क्यों? क्योंकि रेड कलर का है, रीजन आपका वेस्ट है क्योंकि क्रॉस है, तो हमें क्लियरली समझ में आ रहा है, राइट। और शेप को मैं चेंज भी कर सकता हूँ यहाँ पे जाके कि सेंट्रल की शेप मुझे सर्कल नहीं चाहिए, मुझे एरो चाहिए, तो मैं उठा के यहाँ सेंटर क्लिक करके यहाँ पे एरो क्लिक करता हूँ, यहाँ पे एरो आ गई, यहाँ पे एरो बन के आ गई है। शेप को मैं चेंज भी कर सकता हूँ। सेम मैं कलर्स को भी चेंज कर सकता हूँ। मैं रेड कलर्स पे क्लिक करूँगा, फर्नीचर कलर से मुझे ब्लू नहीं देना, मुझे ग्रे देना है, यहाँ ग्रे सेलेक्ट कर दूंगा, ओके कर दूंगा। यहाँ एनकोडिंग का कलर अब ये ग्रे हो गया, राइट। तो हमने आज मार्क्स एनकोडिंग के बारे में पढ़ा, level of detail, mark shelf, types of mark क्या होते हैं और मार्क एक्चुअली क्या होता है। तो यहाँ पे हम ख़त्म करते हैं marks, marks encoding, mark shelf and LOD. बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर था, जरूरत पड़े दोबारा से लेक्चर आप वीडियो वॉच कर सकते हैं। अगर एलएमएस में तो वहाँ देख सकते हैं, दो या तीन घंटे में अवेलेबल हो जाएगा। क्वेश्चंस पूछेगा, पाँच मिनट का भी क्यू एन ए करेंगे। I take all your questions. जो यूट्यूब पे देखेंगे वो प्लीज़ कमेंट डालेगा, फीडबैक दीजिएगा। और इसके बाद हम नेक्स्ट चैप्टर में हम करेंगे फिल्टर शेल्फ क्या होते हैं, पेज शेल्फ क्या होते हैं, और ऐसे एक दो टॉपिक और करेंगे। और उसके बाद हमारा building blocks of data visualization खत्म हो जाएगा। ठीक है, तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, नेक्स्ट वीडियो में।